हेलो क्रिकेट लवर्स, तो इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच तीसरा टी ट्वेंटी आज होने वाला है। क्या वेदर फोरकास्ट होगी, क्या Playing 11 होगी और क्या Pitch report रहने वाली है, उस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं वेदर पर। तो भाई आज के वेदर में हो सकता है कि थोड़ी सी बारिश आ जाए, शावर्स आते रहेंगे और क्लाउडी डे बना रहेगा, यानी कि बॉलर्स का फिर से डोमिनेशन स्टार्ट हो सकता है। और अब मैं बता देता हूँ कि क्या स्टैट्स हैं इस ग्राउंड के। मैच हो रहा है प्रेमदासा स्टेडियम में और यहाँ पे छत्तीस मैच टोटल हुए हैं, जिसमें से सत्रह जीती है पहले बल्लेबाजी करने वाली और अठारह जीती है चेस करने वाली। तो काफ़ी बेहतरीन है, यहाँ पे अपना पोटेंशियल दिखाना पड़ेगा और हर टीम चाहेगी यहाँ पे कि अपनी टीम में एक तीसरा स्पिनर ऐड करे। तो अब जानते हैं कि Playing 11 क्या होने वाली है। तो भारत की Playing 11 होने वाली है, आपके फर्स्ट में होंगे पृथ्वी शॉ, पृथ्वी शॉ के साथ होंगे शिखर धवन, शिखर धवन के बाद आपको ईशान किशन नज़र आ सकते हैं, ईशान किशन के बाद आपको मनीष पांडे नज़र आ सकते हैं या फिर उनके जगह पर आपको संजू सैमसन नज़र आएंगे, क्योंकि आपको मिडल ऑर्डर में एक्सपीरियंस चाहिए अपनी टीम में। उनके बाद आपको सूर्य कुमार यादव नज़र आएंगे, सूर्य कुमार यादव के बाद आपको हार्दिक पांड्या नज़र आएंगे और उनके बाद आपको कृणाल पांड्या नज़र आएंगे। कृणाल पांड्या क्यों? क्योंकि लास्ट टाइम इंडिया का जो कोलैप्स हुआ था तो सेकंड ओडीआई में कृणाल पांड्या ने बचाया था और थर्ड ओडीआई में काफ़ी परेशानी हुई थी। और कृणाल पांड्या का देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा टी ट्वेंटी में कैसी गेंदबाजी करते हैं। तो इनके बाद बात करें तो भुवनेश्वर कुमार और दीपक चहर वापस आएंगे और उनके बाद यजुवेंद्र चहल आएंगे और then आप देखेंगे दीपक चहर को और फिर आप राहुल चहर को देखेंगे टीम में। तो भाई आपके यहाँ पे दोनों भाई खेल सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी जिसे बोलते हैं इनके लिए अचीवमेंट्स होगी। अब बात करते हैं श्रीलंका की क्या Playing 11 होगी। इनके स्पिनर्स बहुत अच्छा कर रहे हैं और इनके अविष्का फर्नांडो बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो भाई इनकी जो Playing 11 होगी उसमें अविष्का फर्नांडो और विनोद भानुका विकेट कीपर, ये इतना खास नहीं कर पाए। स्टार्ट में इनको हमेशा मिलता है परंतु उसको बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाते। उसके बाद लास्ट टाइम के हीरो भानुका राजपक्षा लास्ट टाइम बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी की थी उन्होंने। उसके बाद धनंजय दे सिल्वा, चरित आसालांका, दसुन शनका, वानिंदु हसारंगा की वापसी हो रही है। तो भाई काफ़ी जिसे बोलते हैं श्रीलंका के मेन अटैकिंग बॉलर सकते हैं और करेंगे किसके साथ, चमिका करुणारत्ने अच्छे ऑलराउंडर हैं ये। और उसके बाद आपको नजर आएंगे इसुरु उड़ाना या फिर आपके जय विक्रमा खेल सकते हैं, क्योंकि जय विक्रमा ने थर्ड ओडीआई में अच्छा खेला परंतु उड़ाना टी ट्वेंटी में बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं। और उसके बाद नजर आएंगे आपको अकेला धनंजय थर्ड ओडीआई के सुपरस्टार, then Dushmantha Chameera आपको नजर आएंगे। ये होगी आपकी श्रीलंका की टीम। तो यहाँ पे काफ़ी दिलचस्प रहेगा ये देखना कि भारत पहले बल्लेबाजी कैसे करता है और श्रीलंका गेंदबाजी कैसे करता है। जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले मेरे हिसाब से बल्लेबाजी का गेंदबाजी का फैसला लेगी। क्यों लेगी? क्योंकि यहाँ पे चेस करना आसान माना जाता है, ड्यू फैक्टर तो होगा, परंतु आप जानते हो कि स्पिन श्रीलंका की कितनी धमाकेदार रही है, तो भारत रिस्क नहीं लेगा और श्रीलंका को प्रेशर में डालने के लिए पहले बल्लेबाजी करेगा भारत और चेज़ करने से रोकेगा श्रीलंका को। तो I hope आपको मेरी video पसंद आएगी। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।